जय हिंद। Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों vyapam के ओर से और जितने भी कंपटीशन एग्जाम है दोस्तों वहां से रिजनिंग के क्वेश्चन जो है सिलेबस में इंक्लूड होते हैं, रिजनिंग से प्रश्न आते हैं। तो लगातार हम लोग जो है टॉपिक वाइज जो है हम लोग तैयारी कर रहे हैं। तो हमारा आज का आठवां नंबर का टॉपिक है दोस्तों दिशा संबंधी प्रश्न, ठीक है, जिसमें कोई व्यक्ति जो रहेगा वो क्या करेगा, दायां जाएगा, बायां जाएगा, ऊपर इतना मीटर चलेगा, इतना फिर वापस आएगा, जितने भी प्रकार के क्वेश्चन बनेगा इससे हम लोग देखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि जो ट्रिक मैं बताने वाला हूं इसके बाद आपको दूसरा कोई और भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा तो आसानी से वो हमेशा के लिए जो है फिट हो जाएगा और वही ट्रिक से आप अपना अप्लाई करोगे तो बहुत ही आसान तरीके से बन जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मानसिक योग्यता के अंतर्गत जो हमारा आज का टॉपिक है दिशा संबंधी प्रश्न, ठीक है, जितने भी दिशा संबंधी प्रश्न है उसको हम लोग देखने वाले हैं एक एक करके, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेंगे, जैसे क्या हमारे पास पहला प्रश्न है, वासु अपने घर से उत्तर की ओर पंद्रह मीटर गया, फिर पश्चिम गया, फिर पश्चिम में दस मीटर मुड़ा, फिर दक्षिण में दोस्तों मुड़कर पाँच मीटर चला, पूर्व की ओर मुड़ा दस मीटर चला, अब वह कौन सी दिशा में होगा, ठीक है। तो इस तरीके के प्रश्न पूछते हैं। तो सबसे पहले हम लोग दोस्तों दिशा का थोड़ा सा ज्ञान ले लेते हैं, उसके बाद इस क्वेश्चन को बनाएंगे तो काफ़ी मजा आएगा, ठीक है। तो चलिए पूरे ट्रिक के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले हम लोग दिशा को जान लेते हैं दोस्तों, कितने प्रकार की दिशाएं होती हैं, दिशाओं में दायां बायां किधर मुड़ेंगे तो क्या होगा, ठीक है। तो चलिए उसको बता देता हूँ मैं आपको। तो दोस्तों आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे कि इसमें दिशाएं किधर किधर है। जो ऊपर की ओर रहता है उसको उत्तर कहा जाता है, नीचे आता है उसको दक्षिण कहा जाता है, जो हमारे राइट हैंड साइड में है वो पूर्व है और जो लेफ्ट हैंड साइड में है वो क्या है हमारा पश्चिम है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा उत्तर दक्षिण हो गया, ये पश्चिम और पूर्व, ठीक है, पूरा पश्चिम भी बोल सकते हो। लेकिन इसके अलावा जो है इधर और इधर जो कटता है दोस्तों वो इन दोनों के जो मिलाव जुलाव रूप होता है, ठीक है। जैसे क्या हो गया, इधर हम लोग देखें, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, जो उत्तर का है तो ये हो जाएगा उत्तर और पूर्व, उत्तर और पूर्व के बीच में है तो क्या बोलेंगे इसको, उत्तर पूर्व बोलेंगे। उसी तरीके से उत्तर और पश्चिम के जो बीच में है उसको क्या बोला जाएगा, उत्तर पश्चिम बोला जाएगा। उसी तरीके से नीचे में जो है दोस्तों वो क्या हो जाएगा, देखिए इस तरीके से यहाँ पर जो देखो पूर्व और दक्षिण के बीच है उसको क्या कहा जाएगा, दक्षिण पूर्व कहा जाएगा। उसी तरीके से जो इधर है दक्षिण और पश्चिम के बीच में उसको क्या कहा जाएगा, दक्षिण और पश्चिम कहा जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों दिशाओं का ज्ञान आपको होना चाहिए ताकि आपको कंफ्यूज ना हो, ठीक है। उत्तर और दक्षिण में तो कंफ्यूज नहीं होते, लेकिन अधिकतर जो स्टूडेंट होते हैं वो पूर्व और पश्चिम में जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो जब भी कंफ्यूज होते हो दोस्तों तो आप थोड़ा सा ये बात देखिए, क्योंकि ये हमारा जो नक्शा है दोस्तों, भारत का जो नक्शा है वो क्या है, पश्चिम बंगाल, ठीक है। जो पश्चिम बंगाल है वो किधर है दोस्तों, बांग्लादेश के पश्चिम दिशा में है, ठीक है। तब उसको क्या कहा जाता है, पश्चिम बंगाल कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से पश्चिम के, पश्चिम बंगाल के पश्चिम में कौन सा राज्य है, पश्चिम बंगाल, मतलब पश्चिम, तो पश्चिम दिशा किधर हो जाएगी दोस्तों, इधर हो जाएगा, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, आसानी से बन जाएगा। चलिए देख लेते हैं उसी से संबंधित मुड़ने से संबंधित। देखिए हमारा अगर सेंटर पॉइंट अगर हम लोग यहाँ पास हैं तो ऊपर जाने के लिए बोला जाएगा तो ऊपर जाएंगे दोस्तों, तो ये क्या हो जाएगा हमारे लिए, दोस्तों क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। उसी तरीके से क्या हो जाएगा, हमारे लिए नीचे आएंगे तो क्या हो जाएगा, दक्षिण हो जाएगा, इधर आएंगे तो क्या हो जाएगा, पूर्व हो जाएगा, इधर जाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारे लिए हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पश्चिम हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों प्रश्न पूछे जाएंगे तो आप कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होएगा, आसानी से ये हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगर कोई व्यक्ति बोले कि राम जो है अपनी जगह से दक्ष पश्चिम उत्तर की ओर जाता है, मतलब इधर जाता है, और क्या हो जाएगा दोस्तों, वो अपनी दाएं ओर मुड़ता है, तो किधर मुड़ेगा, इधर मुड़ेगा। अगर बायां ओर मुड़ने के लिए बोलेगा तो इधर मुड़ेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से दोस्तों अगर राम जो है किधर जा रहा है, उत्तर पूर्व की ओर जा रहा है, ठीक है, उत्तर पूर्व की ओर जा रहा है। अगर बायां मुड़ने के लिए बोलेगा तो किधर मुड़ेगा, इधर मुड़ेगा, और दायां मुड़ने के लिए बोले तो इधर मुड़ेगा, ठीक है। तो इस इमेज में देख पा रहे हो दोस्तों कि हमको डायरेक्शन किधर बताया जा रहा है, ठीक है। देखिए अगर राम जो है कहाँ आ रहा है, इधर किस में आ रहा है दोस्तों, दक्षिण की ओर आ रहा है, और उसको दायां मुड़ने के लिए बोलेगा तो वो किधर मुड़ेगा दोस्तों, इधर मुड़ेगा, ठीक है। लेकिन नक्शे के आधार पर अगर हम देखेंगे कि वो पश्चिम में जा रहा है, ठीक है, लेकिन है ना, तो हमको क्या करना देखना है कि ऐसा ही बताना है, ठीक है। चलिए उसके बाद और भी ये है, आप देख सकते हो इसमें छोटा सा है इमेज, इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो जरूर ले लीजिए। सिंपल सा टॉपिक है दोस्तों, यहाँ पर से क्वेश्चन आपके बन जाएंगे, ठीक है। देखिए ये हो गया, ये इधर जाएगा तो दायां, इधर जाएगा तो बायां हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो है वो उत्तर जाता है, उत्तर से बायां मुड़ता है, मुड़ता है बस, है ना, और उसके बाद क्या होगा, फिर इतना मीटर चलता है तो क्या हो जाएगा, प्रश्न पूछेंगे तो समझ आएगा। तो चलिए दोस्तों प्रश्न देखते हैं। तो दोस्तों हमारे पास है पहला प्रश्न, वासु अपने घर से उत्तर की ओर पंद्रह मीटर गया। मतलब ये अगर मैं इस सेंटर पॉइंट में हूँ तो ठीक है, मैं क्या कहूँ, यहाँ पर सेंटर पॉइंट में हूँ, वो कहाँ गया, उत्तर की ओर जो गया है दोस्तों, कितना मीटर गया है, पंद्रह मीटर गया है, ठीक है। उसके बाद फिर पश्चिम की पश्चिम को मुड़ा और दस मीटर चला। मतलब अगर दोस्तों इस दिशा में देखें तो पश्चिम किस दिशा में होगा, इस दिशा में होगा, और वो कितना मीटर चला है दोस्तों, दस मीटर चला है, ठीक है। दस मीटर जा कर के दक्षिण की ओर मुड़ा, मतलब दक्षिण किधर आता है, नीचे आता है, वो नीचे की ओर मुड़ा और पाँच मीटर चला। कितना मीटर चला दोस्तों, पाँच मीटर चला गया। कितने मीटर चला, पाँच मीटर चला। पाँच मीटर चलने के बाद फिर वह पूर्व की ओर मुड़ा। पूर्व किधर है दोस्तों, इधर है पूर्व, तो इधर मुड़ाता है और वो कितना चलता है दोस्तों, फिर से दस मीटर चलता है। कितना मीटर चला, दस मीटर चला, ठीक है। तो वहाँ कहाँ पास आ गया, ये ऊपर में आ गया, ठीक है। कहाँ पास, जो स्टार्टिंग पॉइंट था वहीं के जस्ट ऊपर में आ गया। तो अब वह अपनी घर से किस दिशा में है, तो दोस्तों उसका घर तो नीचे है और वो कौन सी दिशा में है, ऊपर में आ चुका है, तो मतलब वो कौन सी दिशा में है, उत्तर दिशा में है। तो हमारे पास ऑप्शन दिया था उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारे लिए दोस्तों, वह अभी उत्तर दिशा में हो, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। I hope दोस्तों, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका होगा और इसी तरीके के जितने भी प्रश्न हैं अलग अलग प्रकार के सभी को आपको सॉल्व कराने वाला हूँ। और इसका Pdf जो है आप मेरे टेलीग्राम group Abhyas online class में जाकर के डाउनलोड कर सकते हो, या फिर W W dot Abhyas G K dot com पर विजिट करके भी आप आसानी से इसको समझ पाओगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल सा है, ठीक है। देखिए प्रश्न बोल रहा है कि अनीता ने पश्चिम दिशा की ओर चलना प्रारंभ किया। मान लो क्या है, अनीता यहाँ पास है और यहाँ से किधर जा रही है, पश्चिम में, पश्चिम मतलब इधर जा रही है, चलना प्रारंभ किया। वह दूर बाद, ठीक है, कुछ दूर बाद दाएं मुड़ी। अब दाएं किधर मुड़ेगी दोस्तों, उसके अपने राइट हैंड साइड में, मतलब ये इधर मुड़ती है, और फिर बाएं, उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद फिर से बाएं मुड़ती है, तो बाएं मुड़ेगी तो कहाँ जाएगी, इधर जा रही है, ठीक है, बाएं मुड़ी, पुनः दाएं, फिर दाएं, ये हुई दाएं, ठीक, उसके बाद क्या हो जाएगा, फिर से दाएं और अंत में बाएं मुड़ी, उसके बाद क्या हो जाएगा, वो अंत में कहाँ मुड़ रही है, बाएं मुड़ रही है, मतलब क्या हो रहा है, इधर डायरेक्शन में मुड़ी। किस दिशा की ओर चल रही है? ऑप्शन दिया है पूर्व, ऑप्शन दिया है पश्चिम, ऑप्शन दिया है उत्तर, ऑप्शन दिया है दक्षिण। तो दोस्तों इस तरीके से क्या हो जाएगा, अभी वो कौन सी दिशा में जा रही है, वो ऊपर की ओर जा रही है, ऊपर मतलब कौन सा आता है, ऊपर में उत्तर आता है, तो वह कौन सी दिशा में जा रही है, उत्तर दिशा में जा रही है। तो ऑप्शन नंबर स जो है हमारा सही हो जाएगा। तो इस तरीके के प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों कॉम्पिटिशन एग्जाम में, ठीक है, बहुत ही सरल है, तो आप आसानी से इसको बना सकते हो, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इसी में क्या कर देगा वो आपको डिस्टेंस बता देगा कि इतना किलोमीटर चलता है या इतना मीटर चलता है, तो ठीक है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं तो क्लियर हो जाएगा। प्रश्न दिया हुआ है, दिनेश जो है 12 किलोमीटर पश्चिम की ओर यात्रा करता है, फिर 3 किलोमीटर दक्षिण की ओर, फिर 8 किलोमीटर पूरब की ओर यात्रा करता है, वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितना दूरी पर है? चलिए भाई इसको भी दौड़ा देते हैं, ठीक है। देखिए दिनेश मान लो कहाँ पास है दोस्तों, यहाँ पास बैठा हुआ है, ठीक है, खड़ा हुआ है, जो भी मान सकते हो आप। 12 किलोमीटर जो है पश्चिम की ओर गया, मतलब कितना गया दोस्तों, चलिए रुकिए इसको मैं ऊपर बना देता हूँ, यहाँ पास मान लेते हैं उसको। तो ये क्या हुआ, 12 किलोमीटर कहाँ गया दोस्तों, ये जो है पश्चिम की ओर गया, ठीक है, पश्चिम की ओर यात्रा करता है और वह फिर 3 किलोमीटर दक्षिण की ओर जाता है, ठीक है। कहाँ गया, दक्षिण मतलब नीचे, कितना किलोमीटर, 3 किलोमीटर। फिर 8 किलोमीटर पूर्व की ओर यात्रा करता है, तो 8 किलोमीटर पूर्व की ओर मतलब दोस्तों इधर आएगा, ठीक है, किधर आएगा, इधर, कितना जाएगा वो, 8 किलोमीटर, 8 किलोमीटर आ गया। अब वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है दोस्तों, इसका ये क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट है और ये क्या है, इसका एंडिंग पॉइंट है। तो यहाँ से इन दोनों के बीच का डायरेक्ट जो डिस्टेंस है हमको बताना है। तो इसका डिस्टेंस निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको ये चीज़ करना पड़ेगा दोस्तों। सबसे पहले तो हमको यही निकालना है। देखिए अगर हम इसको मैं एक आयत के रूप में बना रहा हूँ, यहाँ पास थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पास दोस्तों ये आमने सामने की भुजाएँ क्या होती है, बराबर होती है। ये 8 है तो ये भी क्या हो जाएगा, 8। और यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट से यहाँ तक की दूरी कितना है, 12 किलोमीटर है। जब 8 किलोमीटर यहाँ तक हो रहा है, ठीक है, तो और इसके बाद जो बचा 8 9 10 11 12, मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पास 4 किलोमीटर बचा, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना हो जाएगा दोस्तों, ये जो है, चलिए कलर चेंज कर देता हूँ, यहाँ तक की दूरी कितना है दोस्तों, 4 किलोमीटर है। और यहाँ से यहाँ तक की दूरी ये कितना है, 3 किलोमीटर, क्योंकि इधर बता दिया गया है इधर 3 किलोमीटर, तो हमने सामने की भुजा तो भाई बराबर ही होता है, तो ये भी कितना हो जाएगा, 3 किलोमीटर। और हमारे पास इसको मिलाने देना है, हमें यही जो मिला हुआ है इसका ही आंसर हमको निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये जो बन रहा है दोस्तों, ये क्या बन रहा है, एक समकोण त्रिभुज बन रहा है, ठीक है, समकोण त्रिभुज बन रहा है। तो ये इसमें क्या हो जाएगा, ये 4 है और ये कितना है दोस्तों, ये 3 है, ठीक है। तो हमको इसका मान निकालना है। तो इसका मान निकालने के लिए हम जानते हैं कर्ण का वर्ग बराबर क्या होता है, आपका आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग। तो दोस्तों हम चलिए इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, पहले हमारे लिए आधार मान लेते हैं, आधार का वर्ग, और ये हो जाएगा हमारे लिए लंब का वर्ग। तो चार चौक कितना हो जाएगा सोलह, और ये तीन तिया नौ, इन दोनों को क्या कर देंगे, जोड़ेंगे तो किसके वर्ग के बराबर आ जाएगा, कर्ण के वर्ग के बराबर हो जाएगा। तो सोलह और नौ कितना होता है दोस्तों, पच्चीस, और पच्चीस किसका वर्ग है दोस्तों, ये है पाँच का वर्ग है। किसका वर्ग है, पाँच का वर्ग है, ठीक है। इस एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो पाँच का वर्ग है मतलब क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पास की जो भुजाएं हैं वो कितनी हो जाएगी, पाँच किलोमीटर हो जाएगी, ठीक है। तो पाँच किलोमीटर आप याद रखिए, ठीक है। तो पाँच किलोमीटर जो है दोस्तों वह अपने प्रारंभिक स्थान से दूरी है। तो पाँच किलोमीटर हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। और उम्मीद करता हूं दोस्तों इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछे जाएंगे आप आसानी से ज़रूर सॉल्व कर पाओगे। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न दिया हुआ है, यदि दक्षिण पूरब को पूर्व कहा जाए, उत्तर पश्चिम को पश्चिम कहा जाए तथा दक्षिण पश्चिम को क्या कहा जाए, दक्षिण कहा जाए, और आगे की भी इसी तरीके का परिवर्तन क्रमवार की जाए तो उत्तर को क्या कहा जाएगा, ठीक है। इसमें सिर्फ नाम को बदला जा रहा है दोस्तों, बाकी कुछ चीज़ को नहीं बदला जा रहा है, ठीक है। चलिए मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। ये क्या हो गया, उत्तर हो गया, ये हो गया आपका दक्षिण हो जाएगा, ये पूर्व हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, पश्चिम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इन दोनों सभी के बीच उत्तर और जो उत्तर है और पूर्व है उसको क्या बोलेंगे, उत्तर पूर्व हो जाएगा। ये नीचे वाला क्या हो जाएगा आपका, दक्षिण पूर्व हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा आपका, दक्षिण पश्चिम हो जाएगा, और ऊपर का क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, उत्तर पश्चिम हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से क्लियर हो जाएगा। अब देखिए प्रश्न में क्या बोल रहा है, प्रश्न में ये बोल रहा है कि इसमें नाम चेंज करना है, ठीक है। जैसे क्या बोल रहा है, दक्षिण पूरब को क्या कहा जाए दोस्तों, पूरब कहा जाए। तो दक्षिण पूरब कहाँ पास है, ये, इसको क्या बोला जाता है, पूर्व बोल दिया जाता है, ठीक है। उसी तरीके से उत्तर पश्चिम को पश्चिम कहा जाता है, तो उत्तर पश्चिम है हमारे पास ये, इसको क्या कहा जाता है, पश्चिम कह दिया जाता है, ठीक है, पश्चिम कह दिया जाता है। और दक्षिण पश्चिम को क्या कहा जाता है, दक्षिण कहा जाता है, ठीक है। तो दक्षिण पश्चिम जो है दोस्तों, सॉरी, दक्षिण पश्चिम को क्या क्या कहा जाता है, दक्षिण कहा जाता है। थोड़ा सा ये देखिए, चलिए थोड़ा सा इसमें मिस्टेक हो गया, दिशा भ्रम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पास हमको क्या बोल देते हैं, ऊपर से प्रश्न में देख लेते हैं। देखिए दक्षिण पूर्व को पूरब कहा जाता है, ठीक है, सॉरी ये दक्षिण पूर्व है, ठीक है। तो दक्षिण पूर्व को क्या कहा जाता है, पूरब कहा जाता है, तो इसको क्या मान लेते हैं, पूरब मान लेते हैं। उसी तरीके से उत्तर और पश्चिम है उसको क्या मान लेते हैं, पश्चिम मानते हैं। तो उत्तर और पश्चिम है ये है, तो इसको क्या मानते हैं, पश्चिम मानते हैं, ठीक है। उसी तरीके से जो दक्षिण पश्चिम है उसको दक्षिण मानेंगे। हमारे पास दक्षिण पश्चिम ये है, इसको क्या मानेंगे दोस्तों, सिर्फ दक्षिण मानना है, ठीक है। उसी तरीके से आगे की प्रक्रिया, मतलब दोस्तों ये क्या हो जाएगा हमारे लिए पश्चिम, हमारे तो ये नीचे वाला इधर का पूर्व हो गया, ठीक है, इधर पश्चिम हो गया, हमारे लिए ये दक्षिण हो गया, तो मतलब ये हमारे उत्तर पूर्व क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हमारे लिए उत्तर हो जाएगा, ठीक है, उत्तर दिशा हो जाएगा। तो देखिए आगे में ये बोल रहा है तो उत्तर को क्या कहा जाएगा, ठीक है, तो ठीक है, तो उत्तर को क्या कहा जाएगा दोस्तों, तो उत्तर हमको क्या कहा जाएगा, उत्तर और पश्चिम जो दिशा है उसको ही उत्तर कहा जाएगा। I hope समझ आ रहा होगा, थोड़ा सा आपको दिमाग कंफ्यूज हो गया, बिल्कुल घबराइए मत, ठीक है। इसमें सिर्फ नाम डायरेक्शन आपको चेंज करना, थोड़ा सा लिखने में मुझे प्रॉब्लम हो रही है इसका, इसलिए आपको थोड़ी सी भी, अ, समझने में भी प्रॉब्लम हो रही होगी, मैं इस चीज़ को समझ रहा हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा भी आप भी इसमें थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। क्योंकि जो देखिए प्रश्न में यही बोल रहा है कि उत्तर पूर्व मतलब उ-, जो उत्तर दिशा हो गया वो कौन सा होगा, हम जानते हैं दोस्तों, क्योंकि क्या होता है दक्षिण के अपोजिट में क्या होता है, उत्तर होता है, तो ये क्या हो जाएगा, उत्तर दिशा हो जाएगा, ठीक है। और उत्तर दिशा जो है वो कहाँ पास हो जाएगा, उत्तर पश्चिम को हम लोग क्या मानना पड़ेगा, हमको उत्तर मानना पड़ेगा। तो उत्तर और पश्चिम हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, डी ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से और भी बहुत सारे प्रश्न हैं दोस्तों जिसमें से हम लोग क्या करेंगे, प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे क्वेश्चन है उसको मैं क्या करूँगा आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में बताऊंगा, ठीक है। और इसका Pdf भी आप डाउनलोड कर सकते हो, आपके लिए प्रैक्टिस है। इन सबका क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के दे दिया, देखिए पाटनवार का शीर्षासन करते समय चेहरा जो है पश्चिम की दिशा की ओर है, इस समय उसका दायां हाथ किस दिशा में होगा, ठीक है। शीर्षासन जो है आसन से संबंधित है, आप पता ही चल चुका होगा अगर आप जानते हो आसन के बारे में, तो इस तरीके का प्रश्न भी पूछ देगा दोस्तों, कंफ्यूज हो जाओगे कि अगर आसन आपको पता है तो ठीक है, और नहीं पता तो दोस्तों कौन सी दिशा में उसका मुंह जाएगा तो यही समझ नहीं आएगा, तो आंसर तो दोस्तों तुक्का मारना ही पड़ेगा आपको। और चूंकि तुक्का मारना भी रिस्क है क्योंकि माइनस मार्किंग वाला एग्जाम रहता है, कॉम्पिटिशन, ठीक है, एंट्रेंस एग्जाम, ठीक है। तो इस तरीके के प्रश्न बहुत सारे हैं दोस्तों, देखिए अलग अलग टाइप के सभी को मैं आपको करूँगा, ठीक है। जिसमें देखिए ये प्रश्न देखिए घुमा करके इसमें पूछा जा गया है, आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आप खुद से सॉल्व करने की भी कोशिश कर सकते हो। बहुत सारे क्वेश्चन मैं इसमें कराने वाला हूं आपको प्रैक्टिस, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, और इसका Pdf आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हो, बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को यहाँ से मिलेंगे, ठीक है। ये सभी आपको एक ही Pdf में मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। और जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है उसको भी ज़रूर से ज़रूर ऑन कर लीजिए। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, स्टडी मटेरियल ग्रुप में, ताकि इस वीडियो का फ़ायदा भी सभी, अ, जो है स्टूडेंट जो तैयारी कर रहे हैं उसको मिल सके, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, टेक केयर, ऑल the best, जय हिंद।